हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे इंग्लिश और Hospitality की Hindi में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है। Hospitality की Hindi में मतलब है सत्कार, आतिथ्य, मेहमानदारी। चलिए कुछ एग्जाम्पल के जरिए इस Word की Hindi में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते हैं। एग्जाम्पल, इस Hospitality due to assertion. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है आतिथ्य हथियारों के कारण है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। Don't insult them by refusing their hospitality. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है उनके आतिथ्य से इनकार करके उनका अपमान ना करें। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। But first I feel the urge to partake of Canadian hospitality. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है लेकिन सबसे पहले मुझे कनाडा के आतिथ्य में भाग लेने की इच्छा महसूस होती है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। You must not accept repeated hospitality from the same source. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है आपको एक ही सोर्स से बार बार आतिथ्य स्वीकार नहीं करना चाहिए। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ Hospitality की Hindi में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है वो अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह से और भी english Word Hindi में एग्जाम्पल के साथ जानने के लिए हमारे इस चैनल के होम पेज में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।